Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप सब के लिए लेकर आई हूँ एक नई रेसिपी। तो वो रेसिपी है बाज़ार में मिलने वाला, वो जो ठेले में मिलता है ना, बिल्कुल वो चाट। तो उस चाट को आप सभी जो है घर पे बहुत ही आसानी से कैसे बना सकते हैं, इसके लिए आप लोग पूरा वीडियो देखिए। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हाँ, बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या मैं महतो हूँ, तो जी हाँ, मैं महतो हूँ। और बहुत सारे लोग मुझसे ये भी पूछते हैं कि मैं कहाँ से हूँ, मैं अपना, मैं जहाँ से हूँ, मैं अपने गांव का नाम बताऊँ। तो आप लोग थोड़ा सा वेट कीजिए, उसका जो है अलग से एक वीडियो आएगा और मैं उस वीडियो में अपना पूरा एड्रेस ज़रूर Share करूँगी। और मैं बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं कि आपके फैमिली में कितने मेंबर हैं, तो मैं सबको जो है अपनी वीडियो में लेकर आऊँगी। तो थोड़ा सा टाइम दीजिए और प्लीज़ वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए। तो चाट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सादा मटर लिया हुआ है और सादा मटर मार्केट में आपको इजीली मिल जाएगा। तो इसे मैंने एक रात पहले ही भिगो के रख दिया था और अभी हम इसको उबलने के लिए रख देते हैं। तो इसमें हम थोड़ा सा आलू कट करके डाल देते हैं क्योंकि चाट में आलू डालने से बहुत अच्छा लगता है। और साथ में मैंने थोड़ा सा बेकिंग सोडा भी डाला है। यहाँ पे मैंने मसालों में अदरक लिया है, काली हरी मिर्च, लहसुन और जीरा और काली मिर्च लिया है। तो इधर जो है हमारा मटर पक चुका है, तो इसे मैं थोड़ा सा देख लेती हूँ। तो आलू को मैंने थोड़ी देर पहले ही थोड़ा सा निकाल लिया था क्योंकि आलू पक गया था, उसे हमने छोटे-छोटे काट के डाला था इस वजह से। तो मटर पकने में थोड़ा सा वक्त लगता है। तो ये देखिए मटर भी हमारा पक चुका है और काफ़ी ज़्यादा गर्म है, इस वजह से मैं अपने हाथों से इसे दबा नहीं पा रही हूँ। तो यहाँ पे मैं इसे एक बर्तन में निकाल लेती हूँ और अभी हम इसी कढ़ाई को फिर से चढ़ाएंगे। तो उसमें मैंने सरसों का तेल डाला है और सरसों का तेल हमारा अच्छे से जब गर्म हो जाए तो तब हम इसमें कटे हुए प्याज डालेंगे। तेल को हमें बहुत अच्छे से गर्म करना होता है, नहीं तो फिर इसका महक आता है। तो ये देखिए तेल हमारा गर्म हो चुका है और अब हम इसमें प्याज डाल देते हैं। तो प्याज को हमें बहुत अच्छे से फ्राई करना होता है। तो प्याज को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका कलर गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए। तो ये देखिए प्याज हमारा भून चुका है और अभी हम इसमें जो मसाले हमने लिए थे उन मसालों को मैंने पेस्ट बना लिया है और उसे भी हम इसमें डाल देते हैं। तो उसको भी हमें बहुत अच्छे से फ्राई करना होगा। तो ये देखिए मसाला भी हमारा भूनने लगा है, उसका कलर चेंज हो गया है और मसाले भी धीरे-धीरे तेल छोड़ने लगे हैं। तो साथ में अब हम उसमें आलू जो मैंने उबाल के रखे हैं उसको अब हाथों से मैश कर लेते हैं।
और इसमें फ्राई होने के लिए फिर आलू को भी डाल देते हैं। इन सबको फ्राई करने के डालने से ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है और मसालों को हमें आलू में बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए मसाला हमारा आलू में मिक्स हो चुका है। अभी हम इसमें मटर को भी डाल देते हैं। तो इन सबको अच्छे से हमें बहुत अच्छे से मिलाना है। तो ये देखिए हम इसको अच्छी तरह से मिला दिए हैं और अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तो नमक आप अपने हिसाब से डालिए जैस, जैसा कि आपको पसंद हो, कम या ज़्यादा जैसा आपको चाहिए। तो यहाँ पे मैंने हल्दी पाउडर भी डाला है, साथ में मैं सब्ज़ी में डालने वाले हर वो मसाला डालूँगी। तो मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है, साथ में मैं अब काली मिर्च का पाउडर डाला है और अब थोड़ा सा ये जीरा पाउडर है और एक चम्मच में लास्ट में लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। तो इन सबको भी हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है और इन सबको थोड़ी देर के लिए हमें पकाना है ताकि इसका भी जो महक है वो भी चला जाए। और अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है और बहुत कम भी नहीं डालना है, नहीं तो फिर ये बाद में सूखने लगता है। तो ये देखिए हमारा छोला बनके रेडी है। तो लास्ट में हमने इसमें एक चम्मच चाट मसाला डाला है, क्योंकि चाट मसाला अगर हम नहीं डालेंगे तो चाट का स्वाद ही नहीं आएगा। तो ये देखिए चाट हमारा बिल्कुल बन के रेडी है। तो अभी हम इसको सजाने के लिए एक प्लेट पे निकाल लेते हैं। तो ये देखिए अच्छे से बना है। और अभी हम ऊपर से इसमें कटे हुए प्याज डालेंगे। तो आप सजाने के लिए जितना भी जो जो भी चाहे आप डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे प्याज के ऊपर थोड़ा सा हरी मिर्च डाला है। हरी मिर्च मैंने बिल्कुल थोड़ा सा डाला है क्योंकि बच्चे भी खाएँगे। और साथ में अब मैं थोड़ा सा नमकीन डाल रही हूँ। नमकीन में मैंने यहाँ पे मिक्सचर लिया है और थोड़ा सा चिप्स भी मैंने इसके ऊपर से डाला है। और अब हम थोड़ा सा नींबू का रस और काला नमक और बाकी के जो जो मसाले हैं वो सारा कुछ मैं थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल दूँगी। तो आपको जितना भी जो जो मसाले पसंद हो, लास्ट में आप चाट मसाला ज़रूर डालें। तो बहुत ही अच्छा चाट बन के रेडी हुआ है। तो आप लोग एक बार इसे ज़रूर बनाइए और कैसा लगा आज का वीडियो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलती हूँ ऐसी ही एक नई वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।